हेलो गाइज वेलकम बैक तू माई चैनल गाइज आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि कैसे आप अपने दाद खात खुजली को जड़ से खतम कर सकते हैं गाइज लोग को दाद खात खुजली 6 महीने पुराना होता है कई साल पुराना भी हो सकता है या फिर एक मह वाइय इस्तमाल करने के बाद करणा करह बार बार फैलता रहता है हम आपको बबुक्त्रでは कहवार दाद खात खुजली खबने मातर, पह दात खात खुली Sumır को ब्लुकूलि आविदा कह तब दोस्तों लोग की प्रोलम यह भी रहती है कि दाद खात खुली को बिल्कूली अ सबस्क्राइब करना और आप से एक रिक्वेस्ट भी है अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए तकि आने वाली सभी नई वीडियो की नोटिविकर आपको मिलती रहे तो चलिए गाइस बनाते हैं आपके लिए वीडियो और आपको भी टेच नहीं करना है ताकि फैल नहीं और दूसरी चीज जब भी आप मॉर्निंग में या साम को इस नुष्खे का इस्तेमाल करें उससे पहले आपको डिटॉल से उसको हलके आतों से वह साफ करने आपको डिटॉल पर पोटन पर डिटॉल लगा कुछ इस तरीके स है और हलके आतों से उसे साफ कर लेना है गाइस साफ इसली करने ताकि फैले नहीं डिटॉल से उसकी बैक्टिरिया मर जाएंगे और वह बिल्कुल फैले नहीं और उसके बाद आपको इस नुष्खे को इस्तमाल करना है चलिए आपके लिए नुष्खा बना लेते हैं दोस सिंपल इसको चुरा कर लेना है कुछ तरीक से जैसे कि आप देख सकते हैं यह देखी गाइस मैंने कपूर का अच्छी तरगी से चूरा कर लिया है गाइस कपूर के अंदर कुछ ऐसी प्रोपर्टिस होती है जो आपकी स्कीन के लिए बहुती ज्यादा फाइदे मांदल यह आपकी स्कीन के उपर से बैक्टेरिया हटा दिया जो फंगल इंटेक्शन होता है इसको हंड़र प्रसेंट रिमूव करती है और दूसरी चीज जो गाइस हमें इसके अंदर एड़ करनी है वह अगर आपके घर में अलवरा का पोदा है तो आप उससे भी निकाल कर सकते हैं मज़बु सकते हैं यह गाइस कं अधर करने के लिए तैसरी चीजों में से अंदर आड करनी है का और लेना है और उसके दोड़ा प्रेस केनदर एड कर लेना है चार से पाज बून मैंने एड़ कर लिए अब से मिक्स कर लेते हैं और आपका इनुसका बनकर लगबग तैयार हो गया है आपको इसको अपनी बोड़ी पर अप्लाइ कैसे करना यह बहुत ही इंपोर्टन्ट है गया जैसे कि मैंने आपको बताया कि आपको जहां भी दाद खुझ लिए वहाँ पर बिल्कुल टेच नहीं करना है जाए दाद खाद खुझ लिए आपकी गर्दन पर हातों पर यह जाओं के बीच में होती है जो बहुती बड़ी प्रोल्म होती है और वह टच करने के कारण बार बार फैलती रहती है और आप उसे कंटिन्यू साफ भी कर अधर डिप करके जहां भी आपके दाद खाद खुझ लिए जहां भी वहां पर हलके आतों से इसको और लगा देना है कुछ इस तरीके से घैने हैं बिल्कुल भी रगणना नहीं है बस कुछ इस तरीके से लगा कर उते हो चोड़ देना और पूरी रात के लिए आपको ऐसा सब्सक्राइब करना है और कोशिश कीजिए कि आप उस एरियों को बिल्कु भी छुए नहीं और देखेंगे कि एक हफ्ते के अंदर अंदर आपके दाथ काथ खुद ली 100% रिमूव हो गए है तो आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक कमेंटर और शेर जरूर कीजिएगा और अगर आपने हमारे चैनल को भी तक सब्सक्राइब नहीं किया है और सब्सक्राइब कीजिएगा तो गयाज मिलते हैं फिर एक नई वीडियो में जानकारी के साथ पत्तक के लिए धन्यवाद